बच्चों, सुप्रभात। यूँ तो आप लोगों का सिलेबस पूरा हो चुका है, लेकिन फिर भी मैं कुछ पुनरावृत्ति कार्य करवाना चाहती हूँ। तो आज मैं आपको गद्यांश के कुछ प्रश्न और उत्तर, गद्यांश मैं नहीं लिखवाऊंगी पर उसके प्रश्न और उत्तर मैं लिखवाऊंगी, ठीक है। पहला प्रश्न लिखिए, निम्नलिखित शब्दों के अर्थ लिखें। पहला शब्द है उसमें दुर्भिक्ष, जिसका उत्तर होता है अकाल। दूसरा शब्द है हतोत्साहित, जिसका अर्थ है निराशा। बी नंबर प्रश्न लिखिए, भाववाचक संज्ञा बनाइए। पहला है आवश्यक, जिसका उत्तर होगा आवश्यकता। दूसरा है मधुर, जिसका उत्तर है मधुरता। सी नंबर प्रश्न देखिए, नीचे लिखे शब्दों के विपरीतार्थक शब्द लिखिए। अधिक, इसका विलोम होगा कम। अंत, इसका विलोम होगा आदि। ई नंबर प्रश्न देखिए, निम्नलिखित वाक्यों में निर्देशानुसार वाक्य परिवर्तन करें। पहला है ताकि अधिक समय तक निर्वाह किया जा सके, ताकि वे डॉट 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 से शुरू करना है, ठीक है। अब उसका उत्तर देखिए, ताकि वे अधिक समय तक निर्वाह कर सकें। दूसरा है लोगों ने अपने घर में रखे अनाज से कुछ काल तक गुजारा किया। लोगों का डॉट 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 ऐसे लिखना है। उत्तर लिखिए, लोगों का अपने घर में रखे अनाज से कुछ काल तक गुजारा होता रहा। तीसरा प्रश्न है, उनके पास धान्य का अतुल भंडार था, वाक्य को वर्तमान काल में बदलें। उत्तर लिखिए, उनके पास धान्य का अतुल भंडार है। अगला प्रश्न है, उन्होंने एक मधुर आवाज़ सुना, वाक्य शुद्ध कीजिए। उन्होंने एक मधुर आवाज़ सुनी, ये उत्तर था, ठीक है। अब अंतिम प्रश्न लिखिए, बालिका के उत्साह ने धनियों को विचलित कर दिया, लिंग बदलकर वाक्य दोबारा लिखें। उत्तर लिखिए, बालक के उत्साह ने धनियों को विचलित कर दिया। तो बच्चे ये थे कुछ प्रश्न और उत्तर जो आईसीएसई प्रश्न पत्र से लिए गए हैं। इसे आप अपनी कॉपी में अच्छी तरह से लिख लीजिए। और आज मैं इतना ही पढ़ाती हूँ। आज की कक्षा समाप्त करना है मुझे। धन्यवाद।